नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं डिस्कशन करने वाला हूँ सबसे ज़्यादा रिटेल पब्लिक के पॉपुलर एक कंपनीज के बारे में, सबसे ज़्यादा पॉपुलर एक बैंक के बारे में, जिसका नाम है RBL bank. तो RBL bank के बारे में आज डिस्कस करूंगा क्योंकि बहुत सारे दोस्तों के कमेंट आया, सर कंपनी दिखा रहा है कि 52 वीक के हाई अचीव किया है, तो क्या अभी निवेश करना चाहिए? देखिए 52 वीक हाई और 52 वीक का लो, ये दो चीज़ आपको इंडिकेट करता है कि कंपनी का सिनेरियो अभी कहाँ, किस लेवल में है, मतलब कौन सा दिशा में है। ऐसे नहीं कि 52 वीक हाई हो गया मतलब कंपनी का जो प्रीवियस जो हाई था उसको ब्रेक कर दिया, वो ऐसे नहीं हुआ। तो देखिए मान के चलिए यहाँ पे इस कंपनी का मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, कोई भी कंपनी का 500 लाइफ टाइम का हाई था, तो मतलब यहाँ पे लाइफ टाइम हाई था 500, वहाँ से स्टॉक में गिरावट हो गया, अभी इसका रेंज चल रहा है 200, तो 200 से थोड़ा सा मतलब 52 डेज के अंदर अंदर कंपनी देखा जाए तो कंपनी यहाँ पे 300 में गया। इसी रेंज के अंदर ही कंपनी को दिखा देंगे कि 52 वीक का हाई हो गया। तो इसका मतलब ये नहीं कि 500 तो क्रॉस कर दिया, ऐसे बिल्कुल भी नहीं। तो आपको इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा क्योंकि बहुत सारे दोस्तों ने गलत, अ, इन्फॉर्मेशन ले लिया कि उसको लग रहा है कि 52 वीक का हाई दिख रहा है, इसका मतलब एंटर होने का टाइम आ चुके हैं, इस कंपनी के ऊपर निवेश करने का टाइम आ चुके हैं। तो चलो इसके बारे में थोड़ा सा जानकारी आपको दे दूं, बहुत कुछ इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगा इस वीडियो में, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और टेक्निकली चार्ट पैटर्न भी सिखाऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो आप जानते ही हैं मैं टेक्निकली जब चार्ट पैटर्न आपको दिखाता हूँ बहुत सारे इन्फॉर्मेशन आपको मिलते हैं, वहाँ से आप, आप swing trading, short term trading भी कर सकते हैं और as a long term vision के लिए भी क्या रहेगा इस कंपनी के बारे में जानकारी वो भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं टिकर डॉट कॉम साइट के ऊपर आ चुका हूँ। इस साइट के ऊपर जाकर इस डिटेल्स को देख सकते हैं। मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगता है इसका रेशियोज का जो फॉलोअप, तो रेशियो बहुत शानदार यहाँ पे देखने को मिलता है। तो मैं RBL bank के रेशियोज के ऊपर आ चुका हूँ। तो रेशियोज जो चीज़ मुझे अच्छा लगा वो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा, जो मुझे नेगेटिव लगा वो भी आपको बताऊंगा। सबसे पहले जो चीज़ मैं देखता हूँ वो है एनपीए। तो एनपीए का मतलब है नॉन परफॉर्मिंग एसेट, जो मेरे पुराने सब्सक्राइबर है उनको पता ही है, इसके ऊपर मैं बहुत बार डिटेल्स में बात कर चुका हूँ, फिर भी चलो थोड़ा सा बात कर लेता हूँ। तो एनपीए का मतलब होता है, मान के चले बैंक का काम क्या है, बैंक का काम है मतलब लोन बांटना। तो लोन वो कहाँ से बांटते हैं, जितने सारे लोग उसको पैसा दे के रखा है, मान के चलिए सेविंग अकाउंट में, करंट अकाउंट से, तो इस तरीके से जो मतलब पैसा उसको मिलता है तो उस पैसे से वो क्या करते हैं, लोन बांटते हैं। आपको देखना है इस कंपनी का जो मतलब पैसा आ रहा है बैंक में, तो वो पैसा जिस बेसिस से आ रहा है उसका वही पैसा उसको लोन से बांटना होगा और लोन्स को उठाना पड़ेगा, तभी उसका एक अच्छा खासा फायदा होगा। तो कितने परसेंटेज लोन वो मार्केट से उठा नहीं पाया, क्योंकि देखिए बहुत सारे लोन तो दिया जाता है, उससे कहीं बहुत सारे गुना लोन वो वापस नहीं मिलता, क्योंकि जो बिजनेस के लेकर लोन लेते हैं वो लोन चुकता नहीं कर पाते। साथ ही साथ बहुत सारे कॉर्पोरेट लोन लेते हैं और वो डिफ़ॉल्ट कर जाते हैं, तो इसके कारण बैंक के ऊपर बहुत ज़्यादा घाटा होता है। तो यही परसेंटेज को एनपीए कहा जाता है। तो एनपीए का परसेंटेज जितना कम रहेगा उतना ही अच्छा है। तो यहाँ पे परसेंटेज पहले तो मतलब देखा जाए तो बहुत कम था, अभी बीच में बहुत बढ़ गया था दो परसेंट के आसपास। अभी कंपनी कंट्रोल में लेकर आया, फिर भी पॉइंट सिक्स जीरो के नीचे हो तो अच्छा खासा माना जाता है। तो यहाँ पे वन पॉइंट थ्री फोर है, मतलब यहाँ से डबल है। तो मेरे हिसाब से एनपीए थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मिला। उल्टा और एक पॉइंट्स मुझे वीकनेस लगा, वो है कॉस्ट ऑफ लाइबिलिटी। मैं पहले बता चुका हूँ, कंपनी का सेविंग अकाउंट से, करंट अकाउंट से, एफडी से जो पैसा मिलता है उस पैसे को वो लोन से, लोन के हिसाब से बांटते हैं। मगर जितने लोगों ने saving account, current account, FD से पैसा बैंक में रखे हैं, वो पैसा भी तो उसको म, मतलब पेमेंट करना पड़ेगा, उस पैसे को तो उस इंटरेस्ट के साथ उसको वापस करना पड़ेगा। तो वो भी बैंक के लिए एक लाइबिलिटीज़ है। तो लाइबिलिटी का परसेंटेज आपको हमेशा तीन, तीन साढ़े तीन परसेंट के आसपास, उससे नीचे होना चाहिए। यहाँ पे तो साढ़े चार परसेंट के ऊपर है, तो यहाँ पे ज़्यादा देखने को मिला है। तो ये पैरामीटर्स आपको हमेशा इसीलिए दिखाता रहता हूँ क्योंकि वो डेटा अगर चेंज हुआ, मान के चलिए मैं बहुत सारे कंपनी देख चुका हूँ, जैसे आईसीआईसीआई बैंक। आईसीआईसीआई बैंक का जो डेटा था वो बहुत ख़राब था, आज उसका सिनेरियो बहुत अच्छा हो चुके हैं। तो ऐसे बहुत सारे बैंक्स हैं जिसका सिनेरियो पहले बहुत ख़राब था, आज अच्छा है। ऐसे बहुत सारे ऐसे भी बैंक हैं जिसका सिनेरियो बहुत शानदार था, आज वो ख़राब हो गया, जैसे येस बैंक। येस बैंक का ये सारे डेटा अगर आप 10 साल पहले देखेंगे तो आपको बहुत शानदार दिखे, दिखता रहता था, मगर अभी मार्केट में ख़राब सिनेरियो क्रिएट होने के कारण, एनपीए बढ़ जाने के कारण, लाइबिलिटी बढ़ जाने के कारण स्टॉक के ऊपर कितना प्रेशर है आप खुद ही जाकर देख सकते हैं। तो आपको इसीलिए हमेशा इस सारे डेटा को देखना चाहिए और इसीलिए मैं बोलता हूँ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, बहुत कुछ इन्फॉर्मेशन कंटिन्यूसली आपको मिलता रहेंगे। तो कंपनी का सी ए आर परसेंटेज मतलब कैपिटल एडुकेसी रेशियो कितना है, करीबन 16% के आसपास, मतलब हाथ में कंपनी के कितने पैसे हैं, बैंक के हाथ में कितना पैसा रिजर्व है, वो बताते हैं कि कंपनी का कैपिटल एडुकेसी रेशियो। तो आपको ये देखना है इस तरीके से डेटा किस तरीके से हैंडलिंग हो रहा है। तो एन आई एम के बारे में बात करूँ तो non sorry net interest margin, तो कंपनी का नेट इंटरेस्ट मार्जिन कितना बढ़ रहा है वो भी देख लीजिए। तो नेट इंटरेस्ट मार्जिन बढ़ रहा है तो एक अच्छी बात है। तो सारे डेटा यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको जानकारी दिया हूँ। अभी जो चीज़ आपको दिखाना है वो है कंपनी का रेंज। आप देखेंगे तो RBL bank देखा जाए तो पिछले दिनों में ही 52 का हाई किए थे, तो इसमें बहुत सारे दोस्तों ने खुश हो गया क्योंकि उसको लग रहा है बहुत शानदार रिटर्न मिल गया। आप ध्यान से देखिएगा 365 डेज में कितना 22% का रिटर्न मिला। इसका मतलब 22% का रिटर्न में ही आपको 52 वीक का हाई दिख रहा है। बहुत सारे लोग इस चीज़ को देखकर खुश हो जाता है कि 52 वीक का हाई हो रहा है, मतलब मुझे अच्छा खासा रिटर्न मिल गया। ऐसे बिल्कुल भी नहीं।
बहुत सारे कम टाइम पीरियड के ऊपर, कम रेंज के अंदर ही आपको 52 वीक का हाई और लो दिखेगा। तो उस हिसाब से आपको देखना चाहिए कितना परसेंटेज आपको रिटर्न दिया। एक साल में 22% कोई कम नहीं होता, मैं ऐसे नहीं कहूँगा कि 22% बहुत कम है, मगर as a as a others bank आप देखेंगे जितने सारे 52 वीक का हाई बहुत सारे कंपनीज किए हैं उसके बारे में देखेंगे। जैसे आप देखेंगे तो यहाँ पे एक कंपनी है जिसने 97% का रिटर्न दिया एक, एक साल में। ऐसे कंपनी है जो 52 वीक का हाई कर रहा है, उसका भी देखिए 180% का रिटर्न। इसका मतलब क्या है, कंपनी के ऊपर परसेंटेज कितना रिटर्न दिया वो भी आपको देखना चाहिए। अभी इस कंपनी के और एक पॉइंट्स आपके पास साथ में शेयर करूंगा, वो है इस कंपनी का लॉन्ग टर्म के चार्ट पैटर्न। आप देखेंगे इसका लॉन्ग टर्म के चार्ट पैटर्न एक सिक्स मंथ में तो अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया, एक साल में कंपनी ने उतना खास परफॉर्मेंस नहीं किया, पाँच साल में देखिए पूरा का पूरा बर्बाद हो गया। 66% का लॉसेस कंपनी दे चुके हैं। जो कंपनी 600 के ऊपर चल रहा था आज कितना एक सौ सत्तर बहत्तर रुपीज़ के आसपास चल रहा है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखेंगे तो उसी तरीके से कुछ डेटा देखने को मिलेगा। जैसे येस बैंक का जैसे ही हालत है इसका, पहले तो अच्छा खासा परफॉर्मेंस हो रहा था, उसके बाद अचानक क्रैश। तो इस क्रैश के पीछे बहुत सारे कारण है, वो मैं अलग-अलग वीडियो बना के आपके सामने डिस्कस किया हूँ, वो वीडियो आपने नहीं देखा तो जाकर दे सक-, देख सकते हैं। वही दिखेगा 16% के आसपास डिलीवरी उठाया जा रहा है। इसका मतलब बायर उतना ज़्यादा एग्रेसिव नहीं है। मैं आपको बहुत बार इस चीज़ को बार-बार क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोगों को यही ऐसे लगेंगे कि 52 वीक का हाई ब्रेक कर रहा है तो चलो मैं एंटर कर लूँ, मुझे अच्छा खासा रिटर्न मिल जाएगा। ऐसे बिल्कुल सोच के मत काम करिएगा। इस तरीके से सोच, सोच से ही आपका लॉसेस होता है। आपको देखना है कंपनी ब्रेकआउट कौन सा लेवल को किया और कौन सा कंपनी का अचीवमेंट क्या है और कंपनी अभी फंडामेंटली फाइनेंशियली किस तरीके से ग्रोथ मेंटेन कर रहा है, उस बेसिस में निवेश करिए। हाँ, छोटा कंपनी बहुत बड़ा ग्रोथ नहीं मेंटेन करेगा, फिर भी उसका प्रीवियस डेटा के हिसाब से अगर देखेंगे तो कंपनी किस तरीके से परफॉर्मेंस कर रहा है वो आपको पता चल जाएगा। इसका प्रीवियस डेटा के बारे में बात करें तो कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस आप देखेंगे तो कंटिन्यूसली कंपनी ने लॉस किया। अभी देखा है तो सॉरी माफ़ी चाहता हूँ, कंटिन्यूसली कंपनी ने प्रॉफिट किया, अभी देखा जाए तो कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन थोड़ा सा कम हो गया, तो इसीलिए कंपनी आपको रिटर्न के हिसाब से भी नेगेटिव में दिया। तो ऐसे सोचकर नेगेटिव दिया बाद में नेगेटिव देगा, ऐसे बिल्कुल भी नहीं। कंपनी डेटा को चेंज भी कर सकते हैं क्योंकि सब कुछ मैनेजमेंट के हाथ में है। मैनेजमेंट इस कंपनी को किस तरीके से चलाते हैं उसके ऊपर डिपेंड करेंगे। तो टेक्निकली चार्ट पैटर्न के बारे में बात करूँ तो आप देखेंगे तो यहाँ पे टेक्निकली स्टॉक में जब स्टार्ट हुआ था करीबन करीबन दो सौ तीस रुपीज़ के आसपास था, तब से लेकर कंपनी अच्छा खासा काम किया, येस बैंक जैसे काम किया। उसके बाद देखिए कंपनी कंटिन्यूसली यहाँ पे किस तरीके से क्रैश हुआ था कोविड के सिचुएशन के बाद। तो कोविड में इसका हाई था करीबन सात सौ बीस रुपीज़ के आसपास और यहाँ पे गिरावट के माहौल में कंपनी आ गया था सौ रुपीज़ के आसपास, अराउंड अराउंड सेवन हंड्रेड पॉइंट्स का गिरावट। यही में सारे सारे लोग बर्बाद हो चुके हैं। तो कंपनी इसके ऊपर अभी क्या ट्रेंड चला है मैं आपको बहुत बार बोल चुका हूँ। यहाँ पे दो लेवल्स आपको मैं बताया था। ये जो लेवल था करीबन एक सौ चार रुपीज़ के आसपास, नेक्स्ट जो लेवल था सेवेंटी फाइव रुपीज़ के आसपास। इस लेवल को तोड़ने के बाद मैं आपको हमेशा बोलता हूँ जब भी कोई भी स्ट्रॉन्ग लेवल तोड़ता है तो कभी भी एंटर मत हो जाना। बहुत सारे लोग सेलिंग करके भी पैसा कमाना चाहते थे, मगर यहाँ पे एंटर होना मतलब गलती होगा, क्योंकि मैं आपको हमेशा बोलता हूँ कोई भी ब्रेकआउट होने के बाद आपको फिर से रिट्रेसमेंट करके कोई ब्रेकआउट देना चाहिए, मगर यहाँ पे तो रिट्रेसमेंट नहीं हुआ, फिर से ब्रेकआउट हो गया। और यहाँ पे देखिए ब्रेकआउट होने के बाद भी जर्नी क्यों हो रहा है, बहुत सारे लोग ये भी कमेंट मुझे कर चुके हैं, सर आपने तो बोला था कभी ब्रेकआउट होने के बाद अच्छा खासा जर्नी नहीं होता, कभी भी रिट्रेसमेंट होना, होना चाहिए। देखिए रिट्रेसमेंट तो हुआ था, मगर रिट्रेसमेंट उसी लेवल तक नहीं आया, क्योंकि बायर ज़्यादा से ज़्यादा प्रेशर था। यहाँ पे ब्रेकआउट इस लेवल के ऊपर हुआ था, इसके बाद यहाँ से कंटिन्यूसली जर्नी स्टार्ट किया। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे जर्नी कितने दूर तक हो सकते हैं, यहाँ पे एक लेवल बन रहा है 212, मतलब 212 लेवल के आसपास, इस लेवल तक जा सकते हैं। इस लेवल के ऊपर अगर जाए तो इस लेवल को तोड़ता है तो नेक्स्ट लेवल रहेगा करीबन 270 के आसपास। तो इस तरीके से लेवल ड्रॉ करके आप काम कर सकते हैं। फिर भी आप एक बार स्टॉप लॉस मेंटेन करके हमेशा ट्रेडिंग करना और swing trading, short term trading कुछ भी कर सकते हैं। और as a long term vision के लिए मैं जरूर कहूँगा जितने सारे दोस्त लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करना चाहते हैं तो थोड़ा सा समझ जाइए, थोड़ा सा टाइम दीजिए, इसका क्वार्टर का रिजल्ट आने दीजिए, इसका कुछ टाइम पीरियड जाने दीजिए, उसके बाद आपको खुद पता चलेगा कि कंपनी कौन सा दिशा में जा रहा है। ये था कंपनी का पूरा डिटेल्स। तो मेरे वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करना, इसी तरीके से वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते नेक्स्ट टॉक में, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।